Hello everybody, welcome back to channel. तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह से आप अपने keyboard Casio C T X nine thousand and eight thousand I N में banks बना सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो यहाँ पर इस कीबोर्ड में banks बनाना काफ़ी सिंपल, काफ़ी आसान है। सबसे पहले आपको टोन को सिलेक्ट करना है, जो भी आप टोन को यहाँ पर bank में रजिस्टर करना चाहते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर मैं फर्स्ट सितार की टोन लेता हूँ एंड उसके बाद आपको यहाँ पर bank का ऑप्शन दिया हुआ है। आप इसके मिडल में देख सकते हैं, यहाँ पर आपको bank का ऑप्शन दिया है। तो आप जैसे bank पर प्रेस करेंगे तो ये आपको अलग अलग banks बताएगा। टोटल यहाँ पर हमें सिक्सटीन banks मिलते हैं। तो आप कौन से वाले bank में इसे रजिस्टर करना चाहते हैं, मतलब एक bank में हमें यहाँ पर आठ options मिलेंगे एंड उसी तरह से एट इंटू सिक्सटीन आपको इतने सारे options यहाँ पर bank में मिलेंगे। मतलब कि आप एक bank में अलग अलग आठ टोन को यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हैं। एंड उसके बाद अगर आपका bank फुल हो जाता है तो आप सेकंड bank में शिफ्ट करके यहाँ पर दूसरी आठ टोन को रजिस्टर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर bank पे जाते हैं एंड माइनस करके हम सबसे पहले यहाँ पर वन नंबर पे आ जाएंगे। bank को सिलेक्ट करने के बाद जैसे कि मुझे सितार वाली टोन है वो नंबर वन पे save करनी है, तो सिंपली यहाँ पर bank के बाजू में आपको स्टोर का ऑप्शन दिया है। इस स्टोर के बटन को आपको प्रेस करके रखना है एंड इसी के साथ आप जो भी नंबर पर save करना चाहते हैं उस पर आपको इसे प्रेस करना है। जैसे कि वन नंबर, जैसे आप वन नंबर प्रेस करेंगे आपके सामने आ जाएगा वन ऑन वन, मतलब कि फर्स्ट bank में फर्स्ट नंबर पर ये टोन save हो चुका है। आइए इसी तरह से हम दूसरी टोन सिलेक्ट करते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर मैंने हारमोनियम थ्री टोन को लिया है, अब मैं इस पर्टिकुलर टोन को bank नंबर वन के सेकंड वाले पार्ट में save करना चाहता हूँ। तो सिंपली आपको यहाँ पर स्टोर पर जाना है, इसे प्रेस एंड होल्ड करके रखना है एंड आपको सिंपली यहाँ पर सेकंड नंबर प्रेस करना है। तो आप देख सकते हैं कि ये सेकंड नंबर पे save हो गया। इसी तरह से हम दूसरी tones को भी इसी तरह से save करेंगे। ये हो गया हमारा नंबर थ्री पे, ये है बुलबुल तरंग, इसे हम save करेंगे। स्टोर का बटन प्रेस करना है फोर नंबर पे। तो यहाँ पर जो है हमारे bank है वो रेडी हो चुके हैं। जैसा कि हमने फर्स्ट में सितार save किया था, तो जैसे मैं अगर फर्स्ट नंबर प्रेस करता हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पर जो भी bank में आप यहाँ पर एक्टिव होंगे उसकी लाइट यहाँ पर आपको बताएगी कुछ इस तरह से। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसा कि मैंने यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे सितार को save किया था तो वो यहाँ पर बता रही है। जैसे ही हम सेकंड में जाएंगे तो हारमोनियम, थर्ड में हमारा वीणा आ गया, फोर्थ में हमारा बुलबुल तरंग आ गया। तो कुछ इस तरह से आप काफ़ी आसानी से अपने keyboard Casio C T X nine thousand and eight thousand I N में banks को बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो एंड प्रोसेस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.